Hey guys, welcome to my channel. तो गाइस, सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी का बहुत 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 शुक्रिया जो आपने मेरे चैनल को इतना लाइक किया, सब्सक्राइब किया। कुछ ही दिनों में मेरे टेन के सब्सक्राइबर कंप्लीट होने वाले हैं। आप सभी के सपोर्ट के लिए बहुत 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 शुक्रिया। तो फ्रेंड्स, ये मैंने एक केक का बॉक्स लिया है, उसको मैंने कुछ इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट शेप्स में कट कर लिया है। अगर आपके पास केक का बॉक्स नहीं है तो आप कुछ और भी कार्डबोर्ड है या कुछ और बॉक्स है तो उसे भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मुझे ऐसे आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। इसी प्रकार मैं आगे भी आपके लिए नो cost DIY videos लाती रहूँगी। लेकिन आपसे एक विश है कि मेरा एक छोटा सा बेबी है जिसके कारण मैं वीडियो प्रॉपर तरीके से टाइम टू टाइम नहीं बना पा रही हूँ, बिकॉज़ मुझे इतना टाइम नहीं मिल पाता है। लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि मैं प्रॉपर तरीके से वीडियो बना पाऊँ, तो प्लीज़ इसके लिए मुझे आप माफ़ कर देना। तो इस तरीके से मैंने एक रेक्टेंगल शेप में ये बॉक्स लिया है। ये कार्डबोर्ड के बॉक्स का ऊपर का पार्ट मैंने लिया है, उसे इस तरीके से मैं इस पर अटैच कर दूँगी। ग्लू की हेल्प से आप इसे अटैच कर लीजिए। अटैच करने के बाद मैं ये सारे टी के जो कप्स मैंने बनाए हैं उन्हें मैं बस ऐसे ही सेटल करके देख रही हूँ कि ये किस तरीके से, किस शेप्स में, किस डायरेक्शन में मुझे सही लग रहा है। बस मैं सोच रही थी कि मैं इन्हें कैसे रखूँ। वो सोचने के बाद मैंने कुछ डिसाइड किया है कि हाँ, बस अब इसे ऐसे ही रखना है। तो मैं डिसाइड कर चुकी हूँ। अब उसके बाद हम चलिए पेंट करते हैं। तो इस तरीके से मैंने इसे एक्वा कलर दिया है। पेंट के लिए मैंने एक्रेलिक कलर का यूज़ किया है। आप भी एक्रेलिक कलर का यूज़ कीजिए। अगर आपके पास एक्रेलिक कलर नहीं है तो आप वाटर कलर या जो भी कलर आपके पास अवेलेबल है आप यूज़ कर सकते हैं। पेंट करने के बाद ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। वो सही में ये बहुत प्रिटी लग रहा है। मुझे एक्वा कलर अच्छा लगता है, इसलिए मैंने एक्वा कलर दिया है। आप कोई और कलर भी दे सकते हैं। देन उसके बाद एक कप को मैंने येलो कलर से डेकोरेट किया है, येलो कलर से पेंट किया है। देन सेकेंड कप को मैंने कॉफ़ी कलर से पेंट किया है। येलो कलर मेरा सूखने के बाद कुछ इस तरीके से दिख रहा है। देन उसके बाद थर्ड कप को मैंने ग्रीन कलर दिया है। ये तो नो cost DIY हुआ ही ना फ्रेंड, बिकॉज यहाँ तो मैंने बॉक्स का यूज़ किया है, तो बॉक्स तो आपके घर में वैसे भी पड़े रहते हैं, तो आप नेक्स्ट टाइम इन्हें मत फेंकिए। फेंकने की जगह आप इस तरीके से कुछ क्रिएटिव बना सकते हैं।
तो देखिए ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। अब मैंने सोच ही लिया है कि कैसे अटैच करना है, तो मैं इसे अटैच कर चुकी हूँ ग्लू की हेल्प से। देन उसके बाद मैंने कुछ इस तरीके से इस पर टी लिख दिया है, छोटा सा हार्ट बना दिया है और ये सच में फ्रेंड्स बहुत प्रिटी लग रहा है। आप भी इसे आप ट्राई कर सकते हैं। आप इन्हें अपने किचन पे लगाइए। किचन के अगर आपके किचन के कोई वॉल पे स्पेस खाली है तो आप इसे अटैच कीजिए। सही में ये बहुत प्यारे लग रहा है और बनाने में तो बहुत ही ईजी है। इस तरीके से मैंने इसे वाइट कलर से ब्लैक कलर को कुछ वाइट कलर से इस फ़ॉन्ट को इस तरीके से अंडरलाइन कर लिया है। उसके बाद ये पहले से भी ज़्यादा प्रिटी लग रहा है। किचन की दीवार पर मैं इसे हैंग कर चुकी हूँ। हैंग करने के बाद ये कुछ इस तरीके से शो हो रहा है। मुझे तो ये बहुत पर्सनली बहुत पसंद आया। देन उसके बाद इसे भी मैंने कुछ इस तरीके से डेकोरेट कर लिया है। आप अपने मनपसंद के अनुसार भी डेकोरेट कर सकते हैं। इन सबको मैंने इस तरीके से डेकोरेट कर लिया है। ऊपर जो मैंने बो लगाया है वो मेरे पास एक ग्लिटर का छोटा सा टुकड़ा पड़ा हुआ था, उसी का यूज़ करके मैंने बो बना दिया है। वो है ना, कुछ भी चीज़ वेस्ट नहीं जानी चाहिए, वो वाला थॉट यूज़ करके मैंने ऊपर का बो बना दिया है। क्योंकि मेरे पास कुछ और नहीं था तो मैंने ग्लिटर पेपर का यूज़ किया है। देन उसके बाद इस तरीके से मैंने फूड वाइब्स ओनली लिख कर इस तरीके से कुछ बना दिया है। देन उसके बाद ये हम किचन के वॉल के लिए बना रहे हैं तो किचन से रिलेटेड ही सब कुछ लिखा है। इस तरीके से द सीक्रेट इंग्रेडिएंट करके लिख दिया है। हैप्पीनेस इज़ होममेड, नीचे बाइसिकल बना दिए है, कुछ हार्ट्स लगा दिए हैं और थोड़ा सा डेकोरेट कर दिया है। देन नेक्स्ट इसको हमने ये जो स्पून हम बना रहे हैं इन्हें मैंने वाइट पेपर से कवर करके उन पर पेंसिल से ड्राइंग करके देन उसको अच्छे से इस तरीके से पेंट कर दिया है। ये वुमेन एंड मैन का ड्रॉ बना दिया, स्केच बना दिया और उन्हें पेंट कर लिया है। ये भी बहुत प्रिटी लग रहा है। देन नेक्स्ट इसे भी हम वाइट पेपर से कवर करके इस तरीके से छोटे छोटे लोटस मैंने इस पर बना दिए हैं और नीचे लिख दिया है इंजॉय कुकिंग, बिकॉज किचन के लिए है तो इसीलिए इंजॉय कुकिंग लिख दिया। आप कुछ और भी लिख सकते हैं या कुछ और भी बना सकते हैं। देन उसके बाद इन चारों को मैंने इस तरीके से डेकोरेट कर दिया है। रेनबो बनाया है कार पर इस तरीके से, ये मेरे बेबी के लिए लिखा है।
It's my room. फिर उसके बाद ये भी, इसे भी, इस नेक्स्ट वाली कार को भी मैंने कुछ इस तरीके से डेकोरेट किया है। ये वुमेन का फेस मैंने क्ले से बनाया है। ये भी बहुत प्रिटी लग रहा है। बनने के बाद ये कुछ ऐसे शो हो रहे हैं। होप सो आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो। अगर सच में फ्रेंड आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए ताकि जल्द से जल्द मैं टेन के तक पहुँच जाऊँ। मैं बहुत मेहनत कर रही हूँ। प्लीज़ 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 आपकी सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। और ये सब रेडी होने के बाद मेरे वॉल पे मैंने इस तरीके से हैंग कर दिए हैं और ये सच में बहुत प्रीटी लग रहे हैं। जो मेरे वॉल का स्पेस खाली था उन पर इन सबने चार चांद लगा दिए हैं। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thanks for watching. Bye bye, see you soon.